हेलो दोस्तों, ZeroLab में आपका एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, आज हमारे पास एक soldering iron है जो कि कॉर्डलेस है। cordless soldering iron का लाभ हमको ये मिलता है कि जब भी हम किसी ऐसी जगह पे होते हैं जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी नहीं होती है, वहाँ पे भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये बैटरी ऑपरेटेड होते हैं। तो यहाँ पे दो तरह के इस तरह के soldering iron होते हैं, पहला इनबिल्ट बैटरी वाला, दूसरा ये आप देख पा रहे हैं इसमें आपको अलग से बैटरी जो है वो डालनी पड़ेगी, तब आप इसको यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पे इसके अंदर हमको कुछ इस तरह के सेल जो हैं इनको डालना होता है, जिसके बाद हम इसको ऑपरेट कर पाते हैं। लेकिन यहाँ पे ये जो cordless soldering iron है, इसका ब्रांड कहता है कि आपको यहाँ पे एल्कलाइन बैटरी यूज़ करनी है। तो यहाँ पे इस तरह की बैटरी जो है ये उतनी पावरफुल नहीं होती है अपेक्षा की एल्कलाइन सेल के। तो यहाँ पे एल्कलाइन सेल हमारे पास नहीं है, हम यही बैटरी इसमें डाल के और इसको ऑपरेट करके देखेंगे। ब्रांड कहता है कि ये जो soldering iron है, ये soldering iron maximum temperature 450 degree centigrade तक इसकी जो बिट है वो इस टेम्परेचर तक जाती है। और यहाँ पे अगर ये टेम्परेचर हम इससे गेन कर सकते हैं तो इससे अच्छी सी सोल्डिंग जो है वो हम कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे पहले ये दिखा देता हूँ कि मैंने इसको परचेस कहाँ से किया है। आप यहाँ पे देख पाएंगे कि ये जो soldering iron है ये मैंने 1179 रुपीज़ का अमेजोन से परचेस किया है। और यहाँ पे हमें कुछ इस तरह की पैकिंग में ये soldering iron मिलता है। इसके साथ क्या-क्या मिलता है मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। एक तो ये इसका कैप है जो कि सेफ्टी कैप है। यहाँ पे इसको हम इस तरीके से इस पर प्लेस कर देते हैं, जिसके बाद इसकी जो ऑपरेटिंग स्विच है ये फंक्शन नहीं करता है, माने ऑन पोजीशन में नहीं जाता है। दूसरा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं लेड फ्री हमें सोल्डर जो है इस तरह की पैकिंग में मिलता है। तो यहाँ पे ये दो चीज़ें इसके साथ में मिलती हैं। चलिए हम इस soldering iron को खोल के भी देखेंगे कि इसके अंदर का इंटरनल स्ट्रक्चर जो है वो कैसा है। यहाँ पे मैंने पिछले दिनों एक वीडियो इस soldering iron पे बनाया था जो कि कॉर्डलेस है ये भी, लेकिन ये रिचार्जेबल है। तो यहाँ पे इस soldering iron की जो बिट है वो 8 वाट जो है ब्रांड कहता है, और यहाँ पे ये soldering iron जो था इसकी भी बिट जो है ये 8 वाट की थी। अगर हम कंपेरिजन करें दोनों soldering iron की बिट की तुलना करें तो यहाँ पे ये जो soldering iron है कॉर्डलेस रिचार्जेबल, इसकी बिट जो है इसकी तुलना में कुछ ज़्यादा ही मोटी दिख रही है। तो यहाँ पे soldering iron जो है ये पहले क्या करते हैं हम खोल के देख लेते हैं कि इसके अंदर का इंटरनल स्ट्रक्चर कैसा है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमें टू स्क्रूज यहाँ पे दिख रहे हैं, इनको हम अनस्क्रू कर लेते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैं इनको इस तरीके से अनस्क्रू कर लेता हूँ, जिसके बाद हम इसको देखेंगे कि इसके अंदर का इंटरनल स्ट्रक्चर कैसा है। तो यहाँ पे आपने देखा कि मैंने इसके दोनों स्क्रू जो है इनको रिमूव कर दिया है, लेकिन अभी ये जो है ये ओपन नहीं हो पाएगा क्योंकि इसमें कुछ स्क्रूज जो हैं वो और लगे हुए हैं। तो वो स्क्रू भी हमको जो है रिमूव करने होंगे। तो वो स्क्रू कहाँ पे लगे हैं आप यहाँ पे देख पाएंगे कि ये जो रैपर लगा है, इसके ब्रांड का लेबल जो लगा है, इसके नीचे ही दो स्क्रू और लगे हुए हैं। तो इसको भी हम क्या करते हैं कि निकाल के और फिर वो स्क्रू जो है उनको अनस्क्रू कर लेते हैं। जैसा कि आपने देखा यहाँ पे एक स्क्रू लगा हुआ है, तो इस स्क्रू को भी हम अनस्क्रू कर देते हैं। इसके बाद इसमें एक जो ये लोगो लगा हुआ है इसके फ्रंट साइड में यहाँ पे भी एक जो स्क्रू है वो लगा हुआ है, उसको भी हमें रिमूव करना होगा, तभी हम इसको ओपन कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक स्क्रू और हमें देखने को मिल रहा है और इसको भी हम अनस्क्रू कर देते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने इसको भी अनस्क्रू कर दिया है। अब हम इसको जो है आसानी से ओपन कर पाएंगे। तो यहाँ पे इसका जो ये कवर है इसको हम सबसे पहले ओपन करेंगे। इसके बाद हम इसके ऊपर का जो अपर बॉडी है इसको धीरे से रिमूव करेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसको मैंने इस तरीके से रिमूव कर दिया है और इसके अंदर आप देख पा रहे हैं कि कोई भी सर्किट वगैरह नहीं है, इलेक्ट्रॉनिक सर्किट नहीं है। ये डायरेक्ट जो है बिट पे सप्लाई जाती है और ये ऑपरेट होता है। यहाँ पे ये स्विच है और यहाँ पे दो सेल लगते हैं इस साइड पे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं इस डायरेक्शन में। इस तरीके से दो सेल यहाँ पे लगते हैं और एक सेल जो है ये हमारा इस डायरेक्शन में लगता है। तो टोटल वोल्टेज जो है, ऑपरेटिंग वोल्टेज इसका 4.5 है, क्योंकि 1.5 वोल्ट का एक सेल है। और यहाँ पे ये जो इसका बैक साइड का कवर है ये कुछ इस तरीके से इन सेल्स को जो है आपस में सीरीज़ में जोड़ देता है, जिसके बाद 4.2 वोल्ट जो है हमको मिल जाता है। मैं यहाँ पे आपको ऑपरेट करके दिखाता हूँ। ये आप देख पा रहे हैं इंडिकेटर जो है इसका ग्लो करता है, जिसके बाद सप्लाई जो है इसकी बिट पे पहुँच जाती है और इसकी बिट जो है वो हीट होने लगती है। तो कुछ इस तरीके से ये soldering iron जो है वर्क करता है। और हालांकि इसमें कोई भी जो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है soldering iron के टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए या इसके ऑटो पावर ऑफ होने के लिए ऐसा कुछ नहीं है, जबकि हमारे इस वाले soldering iron में ये सारी खूबियाँ थी, जिसको मैंने ओपन करके आपको वीडियो में प्रॉपरली दिखाया था। तो अब हम इस soldering iron को पहले की तरह बंद कर लेते हैं और इसके बाद हम इसको ऑपरेट करके भी देखते हैं। तो चलिए मैं इसको जो है बंद कर देता हूँ पहले की तरह और फिर हम इसको ऑपरेट करके देखते हैं कि क्या ये प्रॉपरली वर्क करता है। तो यहाँ पे इसका जो कवर है मैं इस तरीके से अपर साइड का कवर जो है इसको लगा देता हूँ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे। और इसके बाद हम जो स्क्रू हैं इन स्क्रूज़ को लगाएंगे। तो जैसा कि आपने यहाँ पे देखा मैंने इसको प्रॉपरली जो है फिट कर दिया है। अब हम इसमें बैटरीज जो है वो डाल के देखते हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से हमें बैटरीज जो है इसमें डालनी है और ये जो तीसरे नंबर का सेल है ये कुछ हमें इस डायरेक्शन में डालना है। इसके बाद इसका जो ये बैक साइड का कवर है इसको हम इस तरीके से लगा देंगे। अब ये हमें ऑपरेट करने के लिए रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक ये स्विच है जो कि दो पोजीशन में रहता है। यहाँ पे ये ऑफ पोजीशन है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इसको हम ऑन पोजीशन में करके और फिर जब ये जो बटन है इसको प्रेस करते हैं तो इसकी बिट पे सप्लाई जाती है, जिसके बाद ये जो है हीट होना चालू होती है। यहाँ पे सेफ्टी कैप जो है ये इसको ऑफ रखता है। तो यहाँ पे जब हम इसको इस तरीके से लगा देंगे तो ये स्विच को पीछे ऑफ पोजीशन में धकेल देता है, जिसके बाद ये सेफली हम इसको कैरी कर सकते हैं। तो यहाँ पे ब्रांड कहता है कि ये ऑटो पावर ऑफ है, लेकिन ऑटो पावर ऑफ कैसा है कि जब हम इसमें जो सेफ्टी कैप है ये लगाएंगे तब ये ऑटो पावर ऑफ है। तो चलिए इसको हम ऑपरेट करके देखते हैं कि क्या ये soldering iron जो है वाकई में हमारे सोल्डर वायर को गला सकता है और इससे हम इलेक्ट्रॉनिक्स की रिपेयरिंग कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको ऑन करके और यहाँ पे देखता हूँ कि ये कितने सेकंड में जो है सोल्डर वायर को गला पाएगा।
तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, मैंने इस soldering iron की जो ऑन बटन है उसको प्रेस करके रखा हुआ है, लेकिन इसकी बिट जो है वो मुझे हीट होती हुई नहीं समझ में आ रही है। और यहाँ पे इसको हम काफ़ी देर तक प्रेस करके रखेंगे और नॉर्मल सेल जो है इसमें डाले हुए हैं। हालांकि ड्यूरा सेल जो है अगर इसमें हम डालते तो इसकी बिट जो है हीट होती और हमारा सोल्डर वायर जो है मेल्ट हो पाता। लेकिन नॉर्मल सेल जो है इसकी बिट को हीट करने के लिए पर्याप्त नहीं है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैं लगातार प्रेस करके रखे हूँ और जो नॉर्मल सेल हैं वो इसकी बिट को हीट कर पाने में सक्षम नहीं है। और यहाँ पे अगर हम ड्यूरा सेल की बात करें तो ड्यूरा सेल हमको काफ़ी कॉस्टली पड़ेंगे, लगभग 20 से 25 रुपए का एक सेल पड़ेगा। और वो जो है जब हम इसमें डालेंगे तो ये soldering iron जो है प्रॉपर तरीके से वर्क कर पाएगा।
इससे हमें ये पता चलता है कि इसमें जो बैटरीज हमने डाली हैं उन बैटरीज से इसका टेम्परेचर जो है बिट का उतना ज़्यादा हाई नहीं होता है कि हमारा सोल्डर वायर जो है गल सके। तो यहाँ पे ब्रांड कहता है कि इसमें एल्कलाइन बैटरीज हमको यूज़ करनी है और अगर हमें एल्कलाइन बैटरीज यानी ड्यूरासेल टाइप के सेल अगर नहीं मिलते हैं तो ये soldering iron जो है इसको हम यूज़ नहीं कर पाएंगे। और ये soldering iron जो है अगर हम ड्यूरासेल की बैटरीज इसमें यूज़ करते हैं तो काफ़ी हमको महंगा पड़ेगा, क्योंकि बैटरी जो है एक बार जब हम एक सेट बैटरीज का इसमें ड्यूरासेल का यूज़ करेंगे तो वो लगभग एक घंटे इसको ऑपरेट करा पाएगा। तो यहाँ पे ये हमको काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली पड़ेगा। तो इस तरह का soldering iron जो है मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप इसको परचेस करें, और ये उतना अच्छा नहीं है और उतना ज़्यादा कंफर्टेबल भी नहीं है हमको। और अगर इसको हमको ऑपरेट करना है तो इसको ऑपरेट करने के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा पैसा जो है वो खर्च करना पड़ेगा। आपको तीन ड्यूरासेल जो है वो इसमें डालने पड़ेंगे और उसके बाद आप इसको एक घंटे के लिए ही यूज़ कर पाएंगे। तो ये जो soldering iron है ये उतना अच्छा नहीं है, जबकि हमारा ये जो soldering iron है इसको मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो soldering iron है ये प्रॉपर वर्क करता है और मैं इसको परमानेंट यूज़ कर रहा हूँ और बड़ी जल्दी ये हीट हो जाता है और बहुत ही प्रॉपर तरीके से वर्क करता है। इससे आप रिमोट एरिया में जाके जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी नहीं है वहाँ पे भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि मैं इसको अभी जो है ऑन किया है और जैसे ही यहाँ पे ग्रीन इंडिकेटर जो है ये जो है ग्लो होने लगता है, ये हमारा जो है रेडी हो जाता है यूज़ के लिए। तो यहाँ पे ये soldering iron जो है ये बेस्ट है और मैंने इस पर प्रॉपर वीडियो डाला था। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो आप चैनल पे वीडियो जो है वो देख सकते हैं, मैं लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.